हेलो दोस्तो अगर आपकी फेस्वों को बनाते समय किसी ने आपकी फेस्वों बनाई है उस टाम पर जब आपका नंबर है वो नंबर लगाया उसके बाद वो नंबर आपका पबलिस पर टिक लगा हुआ है टिक लगने से दोस्तो आपका नंबर कोई भी निकाल के आपको कॉल करकर के बारबाब परिशान कर रहा है तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे का आप अपने नंबर को किस प्रकाश से प्राइवेट कर सकते हैं यानि आपके अलावा आपका नंबर चाहिए कोई फ्रेंड हो या कोई अधर बेखती हो कोई भी नहीं देख पाए तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप की पूरा देगें चलते हैं दोस्तों वीडियो में तो सबसे पहले दोस्तों आप देख रहे हैं हमारी फेस होका हम इसे उपन कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आप देख रहे हैं हम प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे प्रोफाइल पर क क्लिक करेंगे जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आप इसे ऊपर की साय इस्ट्रोल करोगी उसके बाद दोस्तों आप देख रहें हैं यहां से Edit your About Info हम इस पर Click करेंगे Click करने के बाद दोस्तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज गुल के आ जाएगा तो आप देखे रहें, नीचे सांग Contact Info और यह आपका नंबर है तो हम इस पर Edit पर Click करेंगे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इसपरकार का पेज बुलके आ जाएगा तो आप यहां से देख रहे हैं यह आपका नमबर है और उसके सामने यह पबलिस का ओप्सन बना हुआ है हम इस पर click करेंगे click करने के बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यह आपका जो publish पर tick लगा हुआ है अगर आप यहाँ friend पर लगा देंगे तो आपका जो number है वो आपके friend देखेंगे जो आपके facebook ID में है उसके बाद दोस्तों आप देख रहे हैं नीचे more का option हम इस पर click करेंगे तो यहाँ पर लिका हुआ है only me जब आप यह tick only me पर लगा दोगे तो आपका number आपके अलावा किसी को नहीं देखेंगे चाहाँ आपको friend हो यह आपका friend नहीं हो तो हम इस पर click कर देंगे किलिक करने के बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ lock लग चुका है आपके number के सामने उसके बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ से save हम इसके बाद यहाँ से save कर देंगे save करने के बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यह तुम्हारा number है नमबर पर यहां लोग लग चुगा है तो दोस्तो इस तकार से आप अपनी Facebook की ID पर जो नमबर लगा हुआ है उसे आप लोग कर सकते हैं आजा करता है दोस्तो यह वीडियो आपको जलू पसंद आई दोस्तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाग चैनल को दोस्तो सब्सक्राइब जरू कर दे ना जिससे क्या जब भी हम कोई नई और टेक्निकल वीडियो ना उसका लिंक आप तक पहुंच जाए अगर दोस्तो आपके कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं धन्यवाद दोस्तो